हेलो दोस्तों, आज हम यहाँ पर बात करने वाले हैं Petronet LNG Ltd से रिलेटेड। आज देखोगे आप तो मार्केट में एक अच्छी खासी गिरावट थी, बट इस स्टॉक्स को देखोगे तो ये स्टॉक्स ने न्यू 52 वीक हाई लगाया, 266 तक गए गया, वहाँ से थोड़ा सा करेक्ट हुआ और फिर भी 5.31% मतलब 5.31% की यहाँ पर एक बढ़त के साथ बंद होता हुआ नजर आया। क्या शेयर को लेना चाहिए, क्या बेचना चाहिए? ओके, ऐसा क्या हो गया इस पर्टिकुलर शेयर में कि यहाँ पर ये शेयर अच्छा खासा भागता हुआ नजर आया है, मार्केट के अगेंस्ट चलता हुआ नजर आया है, क्या चीज है इसमें, तो उससे रिलेटेड बातें करेंगे। तो वीडियो में आगे बढ़ेंगे, बट उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट रहेगी कि आप हमारे channel I am Smallcap Investor channel को सब्सक्राइब, बेल आइकन को हिट, ऑल के नोटिफिकेशन को ऑन करें। बाइंग सेलिंग की रिकमेंडेशन देते नहीं है, बट अपने फाइनेंशियल एडवाइजर खुद की स्टडी करना है, चीज़ों को सीखने पे ध्यान देना। और सीखने के लिए क्या है, सीखने के लिए वीडियोज है, यहाँ पर जाइए, एक एक करके वीडियोस देखिए, आपको सब कुछ आइडिया लगेगा। आपको देखिए जी इंटरटेनमेंट से रिलेटेड 33% की गिरावट हुई है, क्या करें। ओके, बाहर जो मार्केट में क्रैश आया है, ओके, क्या गुड न्यूज़ है, क्या बैड न्यूज़ है, क्या रीज़न है, वो सब चीज़ यहाँ मिलेगा, सब कुछ आपको अपडेटेड मिलेगा। दूसरी बात, शेयर यहाँ पर छोटे-छोटे आपको बताए जाते हैं स्टडी करके। दूसरी, अगर आपको ऐसा ही सीखना है कि हम कुछ वीडियो बनाते हैं और कुछ ही टाइम में शेयर यहाँ पर इस तरीके से अच्छा खासा 100%, 500% तक भी यहाँ पर रिटर्न दे देता है, वो सब चीज़ किस तरीके से जानी जाती है, पहचानी जाती है, उसके लिए आप क्या कर सकते हो, आप हमारा कोर्स कर सकते हो। Basics to advance technical research, fundamental, क्यों लेना है, किस लिए लेना है, शेयर कब भागता है, क्यों भागता है, किस लिए भागता है, कब गिरता है, सारे आंसर दिए जाएंगे। पच्चीस हजार रुपये का कोर्स है, ऑनलाइन नोट्स, 3 मंथ्स की hand holding, strategy use in stock market, online notes, सब कुछ दिया जाएगा। और इस कोर्स को करने के बाद एक साल जैसे जैसे कहूँ उस तरीके से प्रैक्टिस करिएगा, आपको कोई किसी की मदद की जरूरत नहीं होगी, आप खुद ही आगे बढ़ जाएंगे। प्लस में double eight six zero five four zero five zero one, eight one six nine two six one zero three seven, इन्हीं नंबरों पे कांटेक्ट करके कोर्स की डिटेल और साथ में काम करना है, पैसे बनाने हैं, ओके, आगे बढ़ना है, पोर्टफोलियो 3 4 5 लाख 50 लाख 1 करोड़ का है, ओके, अगर छोटा भी है फिर भी आप हमसे यहाँ पर कांटेक्ट करिए, इन नंबरों पे कांटेक्ट करिए, बात करिए। बात करने का कोई पैसा नहीं है, सिंपली हमारे बीच में जो अंडरस्टैंडिंग होगी अच्छा होगी तो हम आगे बढ़ेंगे, अदरवाइज कोई परेशानी नहीं है। ओके, आपको मैं वो ही देता हुआ नजर आऊंगा जो फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग शेयर होंगे, जहां टेक्निकल सेटअप अच्छा होगा वहां पर हम आगे बढ़ के काम कर सकते हैं। तो वीडियो में आगे बढ़ते हैं। तो हम बात कर रहे हैं Petronet LNG की। कंपनी करती क्या है, जैसे कि नाम में ही है Petronet LNG. तो यहाँ पर देखिए, to develop the design, construction, own and operate liquefied natural gas, natural gas LNG import and regasification terminals in India. Okay, यहाँ पर आप देखिए इन 1998 में एज अ जॉइंट वेंचर इन्होंने among GAIL, Indian Oil, Bharat Petroleum, ONGC के साथ यहाँ पर इन यहाँ पर जॉइंट वेंचर में ये कंपनी ने शुरू किया था, ठीक है। अच्छे खासा कंपनी यहाँ पर काम करती हुई नजर आ रही है। यहाँ पर इनकी वेबसाइट पर विजिट करेंगे तो आपको समझ में आएगा कंपनी यहाँ पर किस तरीके के काम करती है, नेचुरल गैस में काम करती हुई नजर आती है, ठीक है। अच्छा खासा सब कुछ यहाँ पर इन कंपनी का काम है। आ, क्या बिजनेस है वो आपको पता चलेगा, पार्टनरशिप क्या है यहाँ पर, वो सब चीज़ यहाँ पर एक आइडिया लगता हुआ नजर आएगा और आपको समझ में आ गया होगा, ठीक है। होप थोड़ा बहुत तो यहाँ पर समझ में आ ही गया होगा। बात करते हैं यहाँ पर कंपनी की, तो देखिए ये मिड कैप कंपनी है, उनतालीस हजार करोड़ रुपए का मार्केट कैप है, ग्यारह का पी है, इंडस्ट्री का पी उन्नीस का है, सस्ता नजर आता है, ठीक है। दूसरी बात आर ओ सी आर ओ ई ठीक ठाक है, ठीक है, बीस से ऊपर होती है तो अच्छी मानी जाती है। इसके अलावा देखिए दो सौ साठ रुपए का शेयर है, फाइव सेवेंटी एट रुपीज का इंट्रेंसिक वैल्यू, यहाँ से यहाँ तक गया, ठीक है, तो शेयर क्या हो गया, लगभग लगभग आपका डबल होता हुआ नजर आ रहा है, मोर देन डबल हो रहा है। फेस वैल्यू दस की है, डिविडेंड भी देती है कंपनी, डेट है कंपनी के ऊपर बीस परसेंट के आसपास का, 52 वीक हाई कंपनी ने यहाँ पर लगाया है। ऑल टाइम हाई की हम बात करेंगे, ऑल टाइम हाई की बात करें तो 2000 यहाँ पर आप देखिए 19 के आसपास लास्ट में शेयर टॉप पे था, ठीक है, और उधर से आप देखेंगे तो एक पूरा कंसोलिडेशन फेज में ही चलता हुआ नजर आ रहा है। अब ये क्या है, ये शेयर को कौन सा शेयर है, ये शेयर है आ, आप कह सकते हैं इसे पूरा का पूरा गवर्नमेंट स्टॉक है, ठीक है, और गवर्नमेंट स्टॉक है तो क्या है, आजकल पीएसयू स्टॉक्स ही भागते हुए नजर आ रहे हैं। तो पीएसयू स्टॉक्स में ही भी जो अंडर वैल्यू नजर आए, ठीक है, जो अच्छा नजर आए, वो आपको यहाँ पर देखना है। आज पाँच परसेंट क्यों भागा, तो कुछ ग्रुप्स ने एज वेल एज न्यूज में, ठीक है, आप न्यूज भी देखते होगे तो उसी स्टॉक्स को बताया गया था, इस वजह से ये शेयर यहाँ पर ज्यादा चलता हुआ आज की डेट में नजर आया, इवन if यहाँ पर दूसरे जो पीएसयू स्टॉक्स थे वो गिरते हुए नजर आए, ठीक है, तो ये एक रीजन है। बट तो मैंने सोचा कि इसे एक बार बना देते हैं। तो इसकी जो ऑर्डर बुक है, ठीक है, लगभग लगभग बीस हजार करोड़ रुपए के आसपास की ऑर्डर बुक भी है, अच्छी खासी ऑर्डर बुक है। कंपनी के रिजल्ट की बात करें तो यहाँ पर देखिए कंपनी अच्छा खासा परफॉर्मेंस करती हुई नजर आ रही है। बारह हजार, साढ़े बारह हजार करोड़ के आसपास की सेल्स है, ठीक है, क्वार्टरली बेसिस पे कम है, सॉरी ईयरली बेस पे कम है, बट क्वार्टरली बेस पे ठीक ठाक है। कंपनी के रिजल्ट आने वाले हैं, एक बार रिजल्ट आ जाएंगे तो एक आइडिया लगता हुआ नजर आएगा कि कंपनी क्या कर रही है। कंपनी की बात करें, हाईएस्ट एवर प्रॉफिट मुझे यहाँ पर दिखाई देता है, हाईएस्ट एवर तो नहीं कहूँगा ऑपरेटिंग प्रॉफिट, पर स्टिल यहाँ पर अच्छा खासा क्वार्टरली ईयरली बेस पे प्रॉफिट है। मार्जिन कंपनी का अच्छा खासा नजर आ रहा है, इस क्वार्टर का मार्जिन थोड़ा सा मिला जुला रह सकता है, ठीक है, इतना अच्छा ना है, बट स्टिल ठीक ठाक रह सकता है। यहाँ पर हम बात करें नेट प्रॉफिट की, तो कंपनी का net profit yearly quarterly base पे अच्छा खासा है, तो चीज़ अच्छी नजर आती है। ईयरली बेस पे परफॉर्मेंस देखें तो कंपनी का परफॉर्मेंस ठीक ठाक है, बाईस हजार करोड़ से लगभग साठ हज़ार करोड़ के आसपास की यहाँ पर आ, सेल्स होती हुई नजर आई है। नेट प्रॉफिट की बात करें तो यहाँ पर देखिए कंपनी का नेट प्रॉफिट भी बढ़ा है, तो लगभग पॉजिटिव है, सब कुछ अच्छा नजर आ रहा है और काफी सालों से शेयर चले नहीं है, तो इस चीज को भी ध्यान में रखना है। रिजर्व्स की बात करें तो रिजर्व्स 2000 करोड़ से लेके 14,000 करोड़ हो गए। बोरोइंग की बात करें 3,000 करोड़ की बोरोइंग है कंपनी के ऊपर, बट वर्किंग प्रोग्रेस में 1260 करोड़ रुपए लगे हुए हैं। जब यहाँ पर ये चीजें बढ़ जाती है ना तो कहीं ना कहीं चांसेस रहते हैं कि आगे चल के, ठीक है, ये कब क्या है, सितंबर का है, तो आने वाले टाइम में हो सकता है कि यहाँ पर इसका फायदा आते हुए आपको दिखाई दे। इन्वेस्टमेंट 175 करोड़, कैश की बात करें 7,871 करोड़ का कैश ही पड़ा है, पॉजिटिव कैश फ्लोज है यहाँ पर। यहाँ पर हम देखेंगे तो जैसे कि मैंने बताया था इसने सबके साथ मिलके जॉइंट वेंचर किया था, तो 12.5, 12.5% की यहाँ पर हिस्सेदारी थी, ठीक है। तो यहाँ पर आप देखिए लगभग 50% प्रमोटर्स के पास है। एफ आई ने इस पर्टिकुलर क्वार्टर में बेचा है, याद रखिए 34 से 26% हो गया है। क्यों क्यों बेचा है शेयर जब इतना अच्छा है, तो इसके पीछे का रीजन ये हो सकता है कि शेयर आप देख रहे हैं कि लगभग 4 साल से 5 साल से कुछ परफॉर्मेंस नहीं करके दिखाया, उस तरीके के रिटर्न नहीं दिए, तो शायद हो सकता है एफ ने उस, उसके वजह से बेच दी है और दूसरे इनके शेयर चल रहे होंगे तो वहां पर इन्होंने शिफ्ट कर दिया होगा, तो वो भी एक यहाँ पर दिमाग में रहता है, ठीक है। दूसरी बात, ये लो बीटा स्टॉक है अभी तक, ठीक है, बट मुझे लगता है हाई बीटा होता हुआ नजर आ सकता है बहुत जल्दी। डी आई की बात करें, डी आई ने यहाँ पर लगातार अपनी हिस्सेदारी बढ़ाई है, जो इन्होंने बेचा है वो इन्होंने खरीद लिया है। पब्लिक की होल्डिंग भी बढ़ती हुई नजर आ रही है, बट अभी तो सिनेरियो चेंज हो गया तो ये गलत होगा जो मैं कह रहा हूँ, बट स्टिल मैं आपसे कहूँगा कि पब्लिक की शेयर होल्डिंग बढ़ना अच्छी बात संकेत नहीं होता, बट आज की सिनेरियो में थोड़ा अलग हो गया है। पब्लिक की होल्डिंग शायद होगा कि इधर से मैटर करेगी, तो ठीक है, इसके बारे में यहाँ पर comment ना करें तो ही ठीक रहेगा। बात करें ट्रेड्स की तो यहाँ पर आप देख सकते हैं आ, क्या बाइंग सेलिंग चल रही है, वो आपको एक आइडिया लगता हुआ नजर आएगा। पंद्रह जनवरी को कुछ दिनों पहले एसबीआई म्यूचुअल फंड ने लगभग 1.95 लाख यहाँ पर शेयर खरीदे हैं। यहाँ पर 2022 में भी अच्छी खासी खरीदारी हुई है, तो वो आप यहाँ पर देख सकते हैं। आगे बढ़ते हैं और जानते हैं यहाँ पर कंपनी के चार्ट से रिलेटेड, Petronet LNG के चार्ट से रिलेटेड, बट उससे पहले रिक्वेस्ट है, I am Smallcap Investor channel को सब्सक्राइब, बेल आइकन को हिट, ऑल को नोटिफिकेशन को ऑन करें। बाइंग सेलिंग की रिकमेंडेशन नहीं है, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर खुद की स्टडी है, चीज़ों को सीखे, सीखने का तरीका क्या है, वीडियोस है, ठीक है, जाके वीडियोस देखिए, साथ में यहाँ पर देखिए आप आ, हमारे कोर्स को यहाँ पर ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है, इन नंबरों पे नोट कर सकते हो और साथ में काम करना है तो काम भी कर सकते हो, बात करके देखिए व्हाट्सअप कॉल मैसेज के थ्रू आपको चीज़ें समझ में ऑटोमेटिकली आ जाएगी। Petronet LNG की बात करें तो यहाँ पर आप देख सकते हैं लगभग 2017 से एक कंसोलिडेशन फेज में ही चल रहा है, ठीक है। तो क्या ये राइट अपॉर्चुनिटी है, राइट टाइम है, उससे रिलेटेड मैं बातें कर लेता हूँ। सबसे पहले याद रखिए कि इस शेयर में तेजी कब होगी, जो मैं कह रहा हूँ ना कि बहुत तेज भागता हुआ नजर आएगा ये शेयर, ठीक है। तो मुझे लगता है कि ये शेयर जिस, जिस दिन 277 का लेवल निकालेगा उस दिन ये 300 की तरफ बढ़ेगा, और जिस दिन 300 का लेवल निकाला तो जो मैंने आपको इंट्रेंसिक वैल्यू बताई थी 570 के आसपास की, वहां तक जाएगा और लगता है कि यहाँ पर 600 रुपये तक ये शेयर उस टाइम जाता हुआ नजर आ सकता है। एक लंबे कंसोलिडेशन के बाद जब चीजें चलती है ना तो याद रखिए इसी तरीके से चलती हुई नजर आती है कि आपका आ, ये देखिए इक्यावन रुपये वाला शेयर कितने का हो गया, ढाई सौ रुपये हो गया, लगभग लगभग seven times five times six times ये पैसे बनते हुए नजर आए। तो उस चीज को ही आपको देखना है। तो यहाँ पर भी five times six times share पैसे बन सकते हैं, कोई अलग बात नहीं है। अगर फाइव टाइम्स की ही बात करें तो हज़ार ग्यारह सौ बारह सौ रुपये तक पहुंच गया तो बन गए आपके यहाँ पर सिक्स फाइव टाइम्स यहाँ पर पैसे। तो उसे यहाँ पर देखना है। बट अभी क्या चार्ट पे दिखाई देता है तो मैं आपको दिखाना चाहता हूँ, एक ब्रेकआउट होता हुआ नजर आया इस चार्ट में, ठीक है। तो क्या ये अच्छी अपॉर्चुनिटी है? सबसे पहली बात, क्या अच्छा है क्या बुरा है I don't know, ठीक है, और किसी को नहीं पता, बट स्टिल क्या होता है रिस्क मैनेजमेंट नाम की चीज होती है, तो उसे यहाँ पर फॉलो करना है। क्या है रिस्क मैनेजमेंट? अगर कोई यहाँ पर खरीदता भी है, अच्छा रिस्क रिवॉर्ड रेशो है, आप एक छोटा सा स्टॉप लॉस लगभग लगभग दो सौ तिरपन रुपए का शेयर दो सौ उनसठ रुपये पे चल रहा है, छह रुपए का रिस्क है, वो आपको लेना ही पड़ेगा, ठीक है। आप लेके यहाँ पर एंट्री कर सकते हैं, ठीक है। बाइंग सेलिंग की रिकमेंडेशन नहीं है, लेवल्स बता रहा हूँ किस तरीके से यहाँ पर लिया जाता है वो बता रहा हूँ, ठीक है। तो आप एंट्री कर सकते हैं, एक छः सात रुपए का स्टॉप लॉस लगा सकते हैं, उसके नीचे आया चुपचाप आप बेच के निकल जाइए, अदरवाइज और दोबारा जाए तब यहाँ पर खरीद लीजिए, कोई परेशानी नहीं है। बट जिस तरीके की तेजी हुई है मुझे लगता है कि यहाँ पर एक ब्रेकआउट हुआ है, जो कि इसे कहाँ पर लेके जा रहा है, जो कि इसे सीधे के सीधे यहाँ पर अगर मैं आ, बात करूँ, ठीक है, तो यहाँ पर हम देख लेते हैं, तो ये ब्रेकआउट करके सीधे 320 की तरफ लेके जा रहा है। आपको लगेगा ये 24-25% के रिटर्न है, आजकल 100-100% के रिटर्न बन जाते हैं इतने टाइम में, तो वो माइंडसेट की बात है, ठीक है, उसकी मैं यहाँ पर अभी बात नहीं करूंगा, ठीक है, वो this is not the time जहाँ पर मैं अभी इसके रिलेटेड बातें करूँ, बट स्टिल यहाँ पर देखिए, यहाँ पर ये शेयर एक एक करके फिर 277 की तरफ, फिर इसके बाद दो सौ सत्तानवे और यहाँ पर 319 की तरफ भाग सकता है। और जैस, जिस दिन ये 296 और 277 का लेवल निकालेगा, इस शेयर में एक तेजी होती हुई नजर आएगी, जो इस शेयर को कहाँ पर लेके जाती हुई दिखाई देगी, जो इसे 500 और 600 रुपए की तरफ लेके जा सकती है। तो यहाँ पर ये शेयर यहाँ से अच्छा खासा भागता हुआ नजर आ सकता है, क्योंकि सारे मोस्टली पीएसयू स्टॉक भाग चुके हैं। तो मैंने सोचा आपको यहाँ पर इससे रिलेटेड वीडियो बनानी चाहिए। स्टिल बाइंग सेलिंग की रिकमेंडेशन नहीं है, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर खुद की स्टडी करना है, और इसने एक गैप अप ओपनिंग भी दी है, इस चीज को भी याद, याद रखना है। तो वो सब चीजों को आपको कैलकुलेट करने के अपने हिसाब से यहाँ पर एंट्री लेनी है। किसी के पास है तो रुक सकता है आ, और अपने फाइनेंशियल एडवाइजर खुद की स्टडी करके देख सकता है। तो वीडियो अच्छी लगे लाइक COMMENT SHARE, चैनल को सब्सक्राइब, बेल आइकन को हिट करें, ऑल के नोटिफिकेशन को ऑन करें, इन नंबरों को नोट करके साथ में काम कर सकते हो एज वेल एज कोर्स कर सकते हो। Thank you so much, God bless.